हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel study fire में। दोस्तों, आपको पता है कि मैं DAILY VOCABULARY का लेक्चर लेकर के आता हूं, जिसमें पांच पांच वोकैब, पांच वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और पांच इडियम फ्रेजेस लेकर के आता हूं, जो कि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है सभी एग्जामों के लिए। चलिए शुरू करते हैं पांच वोकैब पहले। तो क्या है वो पांच वोकैब? पहला है कूप्स। कूप्स मीन्स क्या होता है कि जैसे कूप्स मीन्स होता है अचीवमेंट, कुछ प्राप्त करना, जैसे किसी को हरा के या तख्ता पलट करके बोलते हैं जिसको, तो उसे ही हम बोलते हैं कूप्स, यानी अचीवमेंट करना तख्ता पलट करके। जैसे अभी अफगानिस्तान में क्या हुआ, तालिबान ने तख्ता पलट कर दिया, वहाँ की सरकार गिरा करके अपनी सरकार बना ली हथियार के दम पर, तो वही होता है कूप्स। तो कूप्स मीन्स क्या होता है, अचीवमेंट या एक्वायरमेंट। फिर आता है वीसीएस। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है वीसीएस। वीसीएस मतलब होता है बहुत बुरा। क्या होता है? बहुत बुरा। तो इसे हम क्या बोल सकते हैं, ड्रेडफुल या फियर्स बोल सकते हैं वीसीएस को। अगला है पर इनक्यूरियम। क्या है पर इनक्यूरियम? इसका मतलब होता है लैक ऑफ केयर, मतलब की वजह से कोई एक्सीडेंट हो जाता है, जब आप केयरलेस होते हैं तब आपका क्या होता है, कोई दुर्घटना हो जाती है, कुछ भी हो जाता है, तो इसी को हम बोलते हैं पर इनक्यूरियम। पर इनक्यूरियम मतलब होता है लैक ऑफ केयर या केयरलेसनेस। ठीक, अगला है फोर्थ कमिंग। आप सभी लोग जानते होंगे फोर्थ कमिंग मतलब होता है अपकमिंग या नेक्स्ट, अगला या एमिनेंट, जस्ट इसके बाद तुरंत अगला क्या होगा, इसका मतलब इसी को हम क्या बोलते हैं, फोर्थ कमिंग बोलते हैं। फोर्थ कमिंग मीन्स क्या हो गया, नेक्स्ट अपकमिंग या अगला आने वाला। फिर एंडोस्ड, पांचवा क्या वोकैब है, एंडोस्ड। एंडोस्ड मतलब होता है किसी का एडवोकेट भी, आप एडवोकेट मीन्स क्या होता है, इसका मतलब भी होता है सहायता करना, सपोर्ट मीन्स तभी होता है सहायता, हेल्प, हेल्प मीन्स भी होता है सहायता। तो इंडोर्स मीन्स क्या हो गया, अब जैसे कि लोग होते हैं वे भी क्या करते हैं, आपका सपोर्ट करते हैं, आपके केस लड़ते हैं, तो एडवोकेट मीन्स भी क्या होता है, हेल्प करना। अगला हमारा पांच वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है। पांच वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन देखिए क्या है। पांच वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में आपका पहला है free from disturbance. Free from disturbance मतलब क्या होता है कि आप डिस्टर्बेंस से फ्री हैं, डिस्टर्ब आपको नहीं, डिस्टर्बेंस आपको नहीं पसंद, आप फ्री हैं डिस्टर्बेंस से, तो उसे हम क्या बोल रहे हैं, ट्रैंक्विल। ट्रैंक्विल मतलब क्या हो गया, शांति, जहाँ पर शांति हो उसे हम क्या बोलते हैं, ट्रैंक्विल बोलते हैं, फ्री फ्रॉम डिस्टर्बेंस। अगला वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन क्या है, money given to agent on sales, मतलब कि किसी एजेंट को सेल के लिए मनी देना, तो उसे हम क्या बोलते हैं, असाइनमेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसे, बोलते हैं असाइनमेंट बोलते हैं दोस्तों। ठीक, अगला आपका वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन क्या है, believe that God is in everything. क्या कहा है कि गॉड हर जगह है, and that everything is God, और गॉड हर जगह है। तो क्या हो गया कि एवरी सब कुछ में, इसका कहने का सेंस ये है दोस्तों कि हर जगह गॉड है, सब सब कुछ में, हर हर चीज़ में गॉड होते हैं। तो इसको हम क्या बोलते हैं, पेंथीज्म। इसे क्या बोला जाता है, पेंथीइज्म। ठीक, अगला आपका क्या वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, one of the highest quality. किसी भी चीज़ का बिल्कुल हाईएस्ट क्वालिटी का होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, सुपरलेटिव बोलते हैं। इडियम फ्रेजेस क्या है, पहला है वन, पहला idiom phrases laying it on thick. Laying it on thick means क्या होता है कि किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ा के बताना। किसी, जैसे मान लीजिए कि आप ही का कोई दोस्त है, कमा दस हज़ार रुपये रहा है और पूरा शोर कर दे रहा है हर एक जगह कि मैं पचास हज़ार रुपये कमा रहा हूँ, तो क्या हो गया कि किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ा के करना, कहना किसी बात को, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, laying it, laying it on thick means किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ा के बताना। अगला है get on well. Get on well means होता है हैड ए फ्रेंडली रिलेशनशिप, यानी कोई व्यक्ति है हमेशा क्या रखता है लोगों से, फ्रेंडली रिलेशनशिप रखता है, हमेशा एनिमी वाली भावना का नहीं होता दोस्तों से, वो लोगों से क्या करता है, दोस्ती वाली भावना से मिलता है नहीं, हमेशा फ्रेंडली रिलेशनशिप लोगों से बनाता है, तो इसी को क्या हम बोलते हैं, गॉट ऑन वेल। ठीक, अगला है आपका go for a song. Go for a song मतलब क्या होता है, सोल्ड चीपली, कोई वस्तु बिल्कुल सस्ती बेची जा रही है तो उसे हम क्या बोलते हैं, go for a sold. Go for a song उसे बोलते हैं, यानी सोल्ड चीपली, किसी वस्तु को सस्ते में बेचना, उसी को क्या बोलते हैं, गो फॉर अ सॉन्ग। आपका अगला इडियम फ्रेजेस है a damsel in distress. Damsel मतलब क्या होता है, गर्ल होता है। ठीक दोस्तों, डैमसेल मीन्स क्या होता है, गर्ल होता है। तो डैमसेल इन डिस्ट्रेस मीन्स हो गया कि a girl, damsel in distress means हो गया a girl in a problem. कोई लड़की जो है किसी प्रॉब्लम में है उसे हम क्या बोलेंगे, डैमसेल और डैमसेल इन अ डिस्ट्रेस। ठीक, अगला इडियम फ्रेजेज है और फ्लाइंग विजिट। और फ्लाइंग विजिट मीन्स होता है दोस्तों वेरी शॉर्ट टाइम का विजिट, कहीं पर कुछ कुछ समय के लिए जाना फिर वहाँ से रिटर्न हो जाना, तो क्या हो गया, visit for a short time, कहीं पर थोड़े समय के लिए विजिट करना उसे हम क्या बोलते हैं, शॉर्ट। जैसे कि कहा, जैसे मान लीजिए कोई सेंटेंस है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी तमिलनाडु गए for a short, for a flying visit, तो क्या हो गया, वेरी शॉर्ट टाइम के लिए गए फिर वो वहाँ से रिटर्न हो जाएँगे। ठीक, तो दोस्तों ये रही आज की आपकी पूरी वोकैब। मुझे उम्मीद है कि आपको बिल्कुल समझ में आया होगा। तो मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।